कहानी की शुरुआत होती है बाबी नाम के एक लड़के को दिखाते हुए जो एक देट बोडी को जंबन में दफना रहा था बाबी वहाँ का लोकल निवासी नहीं था और बाबी के माथे पर लगी चोट को देखकर लग रहा था कि मरने वाले बंडी के साथ उसकी कापी ज्यादा लराई हुई होगी उस आदमी को दफनाने के बाद आप भी अपनी कार में शेहर से बाहर निकलने लगता है लेकिन तभी उसका सामना शरीफ नाम के एक पुलिस ऑफिसर की कार से होता है उसे देखकर वो थोड़ा डर जाता है जिससे उसका ध्यान ड्राइविंग से हट जाता है लेकिन किसी त पाद वहां पर जमीन अर्थक्विक की वजए से जोर जोर से हिलने लगती है कि अचानक आस्मान से एक चीज बाबी के सामने आकर नीचे गिरती है और सब कुछ शांत हो जाता है अभी देखता है कि गाए आस्मान से गिरने वाली उस चीज से दो चुकरों नी कात चुकी थ वो डरा हुआ कुछ चीज को चुने लगता है तो उसे पता चलता है कि वो एक इंविजबल वाल है जो इतनी साफ थी कि इसकी वजए से कई घरवी दो हिस्सों में कट गए